भारत के यशस्वी, तेजस्वी, ओजस्वी और तपस्वी प्रधान मंत्री शी नरिंद मूदी जी का इस कल की धाम की पावन धरा पे मुझे स्वागत करने के लिए कहा गया है मानने प्रधान मंत्री जी, जिन्दगी में कभी कभी ऐसे पल आते हैं, जब शब्द खो जाते हैं, वाणि ठम जाती है शब्री के पास बेर थे, विदुर के पास साग था, लेकिन हमारे पास तो आपका स्वागत करने के लिए सिवाए भावनाओं के पुश्मों के कुछ भी नहीं है मायननिय प्रधान मंत्री महोदय, इस मंच पे परम सद्धे स्वामिय अवदेश अनंद गिरी जी, परम सद्धे स्वामि कैलासन जी, सद्गुरु रिदेश जी महाराज, और उत्तर प्रदेश के लोग प्रियाय और सशक्त मुख्य मंत्री आदित नाज जी महाराज जित करता हूँ, मानिये प्रधान मंत्री जी, देश के कौने कौने से आये तमाम संत्वरंद, कोई हरद्वार से पधारा है, कोई गुजरात से पधारा है, कोई तमिलाडू, केरल और आंधर प्रदेश से पधारा है, कोई आसाम से आया है, कोई देभुमी उत्तरा खंड औ और हिमाचर प्रदेश से आया है यह हजारों संतों का जो समु आज इकटा हुआ है यह सनातन धार्म के उस उद्धोश के सपने को साकार करने के लिए इकटा हुआ है वो सपना जो अठारा वर्ष पूर्वेक संकल्क ते रूप में हमने देखा था वो सपना जो रिशी मुनी महत्माओं ने त्यागी तपस्यों ने आदिकाल से लेके आज तक देखा के पुरानों का उद्धोश है के जब जब धर्ती पे अधर्म बढ़ता है सज्जनता पर खत्रा उमरता है भगवान कृश्म का गीता में उद्धोश है के परित्तनाई साधूनाम विनाशाई चजुस्कृताम धर्म संस्थाप नार्थाई संभवामी युगे युगे यदा यदा ही धर्मस ग्रानि भवति भारत अभित्थारम अधर्मस सतदात मनम सरजाम हम भगवान कृश्म का जो गीता में उद्धोश है शिनमत भागवत के बारवे सकंद में उल्लेखित है कि जब धर्ती पर धरा पर पाप बढ़ जाएगा अधर्म बढ़ जाएगा तो उस अधर्म का नाश करने के लिए धर्म की पुरस्थातना करने के लिए भगवान हर युग में आया है और हर युग में आएगा इसलिए संस्कत का इश्लोग श्रीमत भागवत में संभल ग्राम मुकस्त अमनस्त महत्मना भवने विश्णु यशस कल की प्रादूर भवेश्चती इसका मतलब है कि भगवान द्रेता में राम के रूप में आयोध्या में आए द्वापर में कृष्ण के रूप में मत्रह में आए और भगवान कल युग में श्रीकल की निश्कलंक के रूप में इसी धरा परवतरित होंगे मान ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान जहां आता है वो धराधाम बन जाती है अयोध्या में जितना काम भगवान का आपके हाथ से हुआ ये ऐसा सईयोग है जो सनातन धर्म और इस राष्ट की इस धर्जा को पूरे विश्व में फैलाने का काम भारत की संस्कृति जो वसुधैव कुटम कमर विश्व बंधूत का संदेश देती है उसको पूरी दुनिया में पहुँचाने का काम अगर आज कोई कर रहा है वो भारत के यशश्री प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी कर रहे है माननिय प्रधान मंत्री महोदे ये एक और अधुद सयोग है के भगवान राम के सारे काज आपके करकमलो दौरा हुए है और आज का ये दिन ये शुबगड़ी जिसे देखने के लिए कितनी ही आँखें जो बंद हो गई ये शुबगड़ी जिसका सपना हमारी कितनी माताओं बहरों ने देखा और माननिय प्रधान मंत्री जी ये आज सपना साकार हो रहा है क्योंके श्रीकल की धाम की पावन धर्ती पे आपके चरण पड़े है हम आपका स्वागत करते हैं हम आपका वंदन करते हैं हम आपका विनदन करते हैं मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले एक बाद जरूर कहना चाहता हूँ ये कल की धाम श्रीकल की धाम जहां भगवान आएगा आज श्रीकल की धाम की आधार शिला माननिय प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा इस्थापित हो चुकी है अब वो दिन दूर नहीं है जब भारत में रामराजी की पुरस्थापनास होने का समय आ चुका है एक बात कहते हुए अपनी वहनी को विराम दूँगा जब मैं प्रधान मंत्री जी को अमंत्रित करने गया था तो मुझे नहीं लग रहा था कि प्रधान मंत्री जी मेरे निमंत्रन को सुईकार कर रहेंगे लेकिन आप सब संतों के आशिरवाद से तमाम लाखो करोड़ो भक्तों की प्राथलाओं से माननिय प्रधान मंत्री जी ने मेरे निमंत्रन को सुईकार किया माननिय प्रधान मंत्री जी महोदे जब आपकी तरफ से एक ट्वीट आया तो सारे देश के लोग सारी देश की मीडिया मुझसे लगातार पंद्रा दिन ये पूछती रही किया प्रधान मंत्री जी आएंगे मेरे पास कोई उत्तर न था लेकिन एक उत्तर था उन्होंने पूछा क्या उन्होंने कुछ लिखके दिया है मेरे पास आपका लिखा हुआ कोई पत्र नहीं था मैंने उस उत्तर में सिर्फ इतना कहा जैसे शवरी को विश्वास था के राम आएंगे जैसे विदुर को विश्वास था के क्रश्न आएंगे जैसे हमारी आस्था का आधार है के कलकी आएंगे वैसे ही आचार प्रमोद किश्णम को ये विश्वास था कि नरंद्र मोदी जी अपनी बात के पक्के हैं अपना वचन निभाएंगे मान्ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान कृष्ण के ज्ञान योग कर्म योग भक्ती योग अगर हम तीनों को एक साथ रखके एक साथ रखके जब हम वेजन करते हैं तो भगवान कृष्ण के भक्ती योग कर्म योग और ज्ञान योग जब तीनों एक जगे मिलते हैं तो एक तस्वीर बनती है और वो तस्वीर भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की बनती है मैं अपनी वार्णी को विराम देता हूँ और मैं निवेदन करना चाहता हूँ उतरप्रदेश के माननिय मुख्य मंत्री गोरक्ष पीठा दीश्वर पूजिपाद योगी अधितनाजी महराज से के वो मानने प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें जोरदार नारा और जैकारा लगना चाहिए अबद अबद पुरी से कल की धाम अबद पुरी से कल की धाम अबद पुरी से कल की धाम